नमस्कार, मैं हूं कायनात खान। आप देख रहे हैं social TV prime time bulletin. खबरों की शुरुआत करने से पहले नजर हेडलाइंस पर। 1 लाख रुपए और बाइक के लिए वहशी पति ने पत्नी सहित दूधमुहे बच्चे की गला रेत कर की हत्या, आरोपी गिरफ्तार। डकैती मामले में तीसरे दिन भी पुलिस के हाथ खाली, व्यापारियों में आक्रोश, एसएसपी को सौंपा ज्ञापन। आज से भक्तों के लिए अनलॉक हुए भगवान मंदिर और मस्जिदों में उमड़ी श्रद्धालुओं की भीड़, लौटी बाजार की रौनक। और सरकारी उपक्रमों के निजीकरण के विरोध में सड़क पर उतरे युवा कांग्रेस के कार्यकर्ता, लगाए मोदी मुर्दाबाद के नारे। अब खबरें विस्तार से। भागलपुर जिले के शाहकुंड थाना अंतर्गत हरनथ पंचायत के मोढवार गांव से एक दिल दहला देने वाला मामला सामने आया है। एक वहशी पति ने अपनी पत्नी और दूध मुहे बच्चे की गला रेत कर इसलिए हत्या कर दी क्योंकि उसे मकान बनाने के लिए 1 लाख रुपए और बाइक नहीं मिले। बताया जाता है कि गुरुवार की सुबह पति सुनील हरिजन ने दो साथियों के साथ पत्नी रूपा कुमारी और 6 माह के दूध मुहे बच्चे की गला रेत कर हत्या कर दी। घटना की सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर आरोपी पति को गिरफ्तार कर लिया, जबकि उसके साथी फरार है। मृतका के पिता ने दहेज के लिए हत्या की प्राथमिकी दर्ज कराई है। वहीं पति का आरोप है कि उसका मायके में किसी के साथ नाजायज संबंध था, इसलिए गुस्से में उसकी हत्या कर दी। आरोपी पहले से ही 3 शादी कर चुका था और चौथी शादी बांका जिले में समुखिया मोड़ के योगेंद्र दास की पुत्री रूपा कुमारी से हुई थी।
जो अभियुक्त पक्ष का जो लड़का है, लड़के से बातचीत किए तो बोला कि लड़की मायके से नहीं आ रही थी, तो उसी का एक गुस्सा था उसको।
ऊपर उठाइए ना।
और रात को 10 बजे घर वाले से बात करने पर पता चला कि रात को 10 बजे तक दोनों साथ में सोए थे और सुबह लगभग 5:30 5:45 में मुझे फ़ोन आया कि गला रेत कर एक बच्चे की और एक औरत की हत्या कर दी गई है। और मौके पर हम लोग पहुंचे तो उसका पति वहां से फरार था। हम लोग अगल बगल छापेमारी किए तो एक जगह वो छिपा हुआ मिला तो उसको गिरफ्तार करके लाए हैं।
उधर का सकते हैं।
साड़ी व्यवसायी के घर हुई डकैती के मामले में घटना के तीसरे दिन भी कोई गिरफ्तारी नहीं होने पर व्यापारियों में आक्रोश है। शहर में बढ़ते अपराध और डाका कांड के आरोपियों की गिरफ्तारी को लेकर Eastern Bihar Chamber of Commerce का एक शिष्टमंडल एसएसपी निताशा गुरिया से मिला और व्यापारियों की सुरक्षा की मांग की। Eastern Bihar Chamber of Commerce के अध्यक्ष अशोक कुमार भिवानीवाला ने बताया कि एसएसपी ने व्यापारियों को सुरक्षा का आश्वासन देते हुए जल्द ही आरोपियों की गिरफ्तारी की बात की। शिष्टमंडल में रोहित झुंझुनवाला, आशीष सराफ, रोशन कुमार, अभिषेक जैन समेत अन्य व्यापारी मौजूद थे।
भागलपुर के शहरी क्षेत्र में
एक भीषण डकैती हुई है, जिसमें करीबन 20 लाख रुपए की लूटपाट हुई है, सोना चांदी जेवरात गहनों के साथ साथ, और उसमें बर्बरतापूर्वक मारपीट भी हुई है। उसके विषय में हम लोग सुरक्षा की मांग करने के लिए एसपी साहिबा के पास आए और इनसे हम लोगों ने ये मांग की है कि इस केस का उद्भेदन जल्द से जल्द किया जाए। और एसपी साहिबा ने, ये बहुत अच्छी बात है कि उन्होंने हम लोगों को पूर्ण रूप से सुरक्षा का विश्वास दिलाया है।
वहीं पुलिस ने नौकरानी लक्ष्मी को हिरासत में लेकर पूछताछ के बाद उसे छोड़ दिया। पुलिस ने साड़ी व्यवसायी के घर के आसपास और पटल बाबू रोड के अन्य प्रतिष्ठान में लगे सीसीटीवी फुटेज को देखा। सिटी एसपी स्वर्ण प्रभात ने कहा कि अभी मामले में जांच पड़ताल की जा रही है, धैर्य रखिए, जल्द ही आरोपी पुलिस की गिरफ्त में होंगे। वहीं व्यवसायी ने पुलिस को दिए आवेदन में कहा कि हमारी किसी से कोई दुश्मनी नहीं थी और ना ही किसी पर शक है। सुबह से शहर के सभी मंदिर भक्तों के लिए खुल गए। सरकार के निर्देश से श्रद्धालुओं में खुशी की लहर उमड़ पड़ी। मंदिर के बाहर दुकान चला रहे फूल प्रसाद व पूजा सामग्री विक्रेताओं में खुशी देखी जा रही है। अनलॉक 6 के बाद मस्जिद एवं मॉल सहित कपड़ा दुकान एवं शिक्षण संस्थानों में चहल पहल देखी गई। sultanganj अजगैबीनाथ धाम में शिव भक्तों की भीड़ पूजा अर्चना के लिए पहुंचने लगी है। मंदिर के महंत प्रेमानंद गिरी ने बताया कि सरकार के द्वारा गाइडलाइन का पालन करते हुए मंदिरों में मास्क लगाकर ही भक्तों को आने के लिए निर्देश दिए हैं। उन्होंने भक्तों से सोशल डिस्टेंसिंग के साथ पूजा अर्चना करने और वैक्सीनेशन की अपील की है। कोरोना प्रोटोकॉल का पालन नहीं करने वाले दर्शनार्थियों के प्रवेश पर रोक रहेगी। लंबे अंतराल के बाद मंदिर खुलने से मंदिर से जुड़े पंडितों में खुशी देखी जा रही है।
तो लॉकडाउन था, लॉकडाउन को देखते हुए मंदिर भी मैंने 26 तारीख से खोला गया है और कोरोना को देखते हुए लॉकडाउन और भक्तों से यही निवेदन है कि आप मास्क लगा करके ही मंदिर आवें और गाइडलाइन को पालन करते हुए ही दर्शन लोगों को कराने के लिए हम लोग कोशिश कर रहे हैं। और सनलाइट जो है उसको भी हाथों में छिड़काव वगैरह देते हैं मंदिर में भी, और जो भी भक्त आ रहा है उसको लगाने के लिए। और भक्त से यही निवेदन है कि दूरी 2 फीट की दूरी बना करके रखे और अपना मास्क लगा के मंदिर आवे।
सोशल मीडिया पर इन दिनों एक वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें एक युवक बार बालाओं के साथ तमंचा लहराते हुए डांस कर रहा है। वायरल वीडियो सहरसा जिले के लोकही का है, जहां मुहर्रम के अवसर पर रात में ऑर्केस्ट्रा का आयोजन किया गया था। पुलिस युवक की पहचान कर गिरफ्तारी के लिए छापेमारी कर रही है। युवक एक हाथ में तमंचा थामे हुए बार बाला को नचा रहा है। वायरल वीडियो 23 अगस्त की रात का है और तमंचे पर डिस्को करता युवक मोहम्मद अब्दुल है।
वीडियो वायरल होने के बाद स्थानीय पुलिस की कार्यशैली पर सवाल उठने लगे हैं। आखिर बिना प्रशासनिक अनुमति के बिना सार्वजनिक जगह पर कैसे ऑर्केस्ट्रा का आयोजन किया गया? घटना की पुष्टि करते हुए बिहरा थाना अध्यक्ष प्रमोद झा ने बताया कि वीडियो की पड़ताल के बाद आरोपी युवक की गिरफ्तारी के लिए पुलिस छापेमारी कर रही है और वह जल्द ही गिरफ्त में आएगा। आपको बता दें कि social TV इस वायरल वीडियो की पुष्टि नहीं करता है।
खिलाड़ी हो भाभी बोलेरो के चाबी से खुद दिल भी बोलेरो के चाबी से।
रोटरी क्लब के चार्टर प्रेसिडेंट और कांग्रेस के वरिष्ठ नेता प्रवीण कुशवाहा के जन्म दिवस पर रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया। भागलपुर के पटल बाबू रोड स्थित कांग्रेस नेता के आवास पर आयोजित शिविर में Rotary Club of Pink, Rotary Vikramshila Club और रोटरेक्ट क्लब से जुड़े कार्यकर्ताओं ने 54 यूनिट रक्तदान किया। इस दौरान स्वास्थ्य शिविर का भी आयोजन किया गया, जिसमें लोगों के स्वास्थ्य का परीक्षण किया गया। इस दौरान कार्यक्रम के आयोजक और रोटरी क्लब ऑफ विक्रमशिला के अध्यक्ष अमित आनंद ने लोगों से रक्तदान करने की अपील करते हुए कहा कि रक्तदान ही महादान है। मौके पर मृदुला घोष, रीना कुमारी, रेणु सिंह, संजय राणा, प्रशांत बनर्जी के अलावे अन्य कार्यकर्तागण मौजूद थे।
उत्साह है युवाओं में भी रक्तदान को लेकर, और अभी इस कोविड के टाइम में, इस महामारी के टाइम में रक्तदान जरूर एक नया उम्मीद। अभी इस वक्त जो लोग रक्तदान करने से हेजिटेट कर रहे हैं, और अभी रक्तदान करना बहुत ज़रूरी था शहर के लिए भी और समाज के लिए भी। तो
सरकारी उपक्रमों के निजीकरण के विरोध में युवा कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने गुरुवार को भगत सिंह चौक पर प्रदर्शन किया। इस दौरान कार्यकर्ताओं ने नरेंद्र मोदी मुर्दाबाद, मोदी सरकार होश में आओ के नारे लगाए और सरकार से फैसला वापस लेने की मांग की। कार्यक्रम की अध्यक्षता कर रहे युवा कांग्रेस के अध्यक्ष अमित आनंद ने कहा कि प्रधानमंत्री अपने मित्रों को फायदा पहुंचाने के लिए सरकारी उपक्रमों को निजी हाथों में सौंपने की तैयारी कर रहे हैं। इसी के विरोध में कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने जिला मुख्यालयों पर देशव्यापी प्रदर्शन किया और कहा कि यह आंदोलन जारी रहेगा।
सरकार उन सबको बेचने का काम कर रही है, प्राइवेट अपने मित्रों को, अडानी अंबानी को सौंपते जा रही है, चाहे वो रेलवे हो, हवाई जहाज हो, सड़क हो या चिकित्सा हो या शिक्षा क्षेत्र में हो, हर चीज़ को आज वो प्राइवेटाइज कर रही है और अपने दोस्तों को वो बांट रही है। इसके खिलाफ में आज युवा कांग्रेस पूरे देश में एक सांकेतिक प्रदर्शन कर रही है।
ललमटिया ओपी पुलिस व ALTF team ने पासीटोला में छापेमारी कर 10 लीटर देशी शराब के साथ एक धंधेबाज को भी गिरफ्तार किया है। पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि पासीटोला मोहल्ले में अवैध देशी शराब निर्माण कर बिक्री की जा रही है।
पुलिस ने छापेमारी कर सुनील चौधरी और प्रदीप चौधरी के घर से 5-5 लीटर निर्मित देशी शराब बरामद किया। पुलिस ने मौके पर सुनील चौधरी को धर दबोचा, जबकि प्रदीप चौधरी पुलिस को चकमा देकर फरार हो गया। ललमटिया ओपी प्रभारी मिथिलेश कुमार ने कहा कि दोनों शराब कारोबारी के विरुद्ध एफआईआर दर्ज कर सुनील चौधरी को न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। फिलहाल खबरों में इतना ही। अब मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।